NEXUS GS special निकाल लीजिएगा। और शुरुआत करेंगे नाइन्टी सेवन्थ नंबर के संविधान संशोधन अधिनियम 2001 से। तो भारतीय संविधान का सत्तानवे नंबर का संशोधन जो था वो अधिनियम 2011 द्वारा संविधान के भाग तीन के आर्टिकल 19 एक सी में अथवा सहकारी समितियाँ शब्द को जोड़ा गया। और इस अधिनियम को राष्ट्रपति की स्वीकृति जो मिली थी वो 12 जनवरी 2012 को प्राप्त हुई थी। लिखिएगा, भारतीय भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के नाइन्टी सेवन्थ संशोधन अधिनियम नाइन्टी सेवन्थ संशोधन अधिनियम द्वारा आर्टिकल 19 वन सी, आर्टिकल 19 वन सी में सहकारी समितियाँ शब्द जोड़ा गया, सहकारी समितियाँ शब्द जोड़ा गया। नेक्स्ट है, अभी रिसेंट टाइम में ये ऐसा बहुत बार हुआ है जब एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। तो एक मन में एक क्वेश्चन आता होगा कि जब दो एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त होता है तो उस राज्यपाल को जो संदेह उपलब्धियाँ होती हैं और भत्ते होते हैं वो कैसी होंगी। देखिए, ये इस तरह से होती हैं कि इसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करे। मतलब जो भारतीय संविधान का भाग छः है उसके तहत आर्टिकल एक सौ अट्ठावन तीन का के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जब एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उसे संदेह उपलब्धियाँ और भत्ते उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करे। बहुत सिंपल है और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनते भी हैं, लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस समझ लिया ये आपके लिए सफिशियंट है क्योंकि करंट सिनेरियो चल रहा है। होपफुली आपके एग्जामिनेशन में पूछ भी लिया जाए, बहुत बड़ी बात है नहीं। नेक्स्ट है आर्टिकल दो सौ तिरपन, भारतीय संविधान का आर्टिकल दो सौ तिरपन, भारतीय संविधान का आर्टिकल दो सौ तिरपन के अंतर्गत, दो सौ तिरपन के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय करारों को, अंतर्राष्ट्रीय करारों को प्रभावी करने के लिए, करारों को प्रभावी करने के लिए राज्य सूची के किसी विषय पर, राज्य सूची के किसी विषय पर संसद को कानून बनाने की शक्ति है, संसद को कानून बनाने की शक्ति है। नेक्स्ट है आर्टिकल ट्रिपल वन के बारे में बात करें तो राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार से रिलेटेड है। लिखिएगा, लिखिएगा आर्टिकल ट्रिपल वन, राष्ट्रपति को विधेयक, राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार, राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार।
आर्टिकल 22 ये गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण से रिलेटेड है। गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। आर्टिकल 14 समता का अधिकार। आर्टिकल 14 समता का अधिकार। आर्टिकल 2 विधानता नए राज्यों को शामिल करना। विधानता नए राज्यों को शामिल करना। नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, भारत के संविधान की उद्देशिका में, भारत के संविधान की उद्देशिका में तीन प्रकार के, तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। देखिए, भारत के संविधान की उद्देशिका में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। ये होते हैं सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। सामाजिक न्याय से मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव किए समान व्यवहार। आर्थिक न्याय से मतलब होता है आर्थिक आधार पर किसी के साथ भेदभाव ना होना, तथा राजनीतिक न्याय का मतलब होता है प्रत्येक व्यक्ति को समान राजनीतिक अधिकार जो है वो प्राप्त होना। तो भारत के संविधान की उद्देशिका में तीन प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आर्टिकल 62 टू के बारे में बात करें, बासठ दो के बारे में बात करें तो पदासीन जो राष्ट्रपति होते हैं उनकी पदावधि की समाप्ति से भिन्न कारणों से, जैसे मृत्यु हो गया, पद त्याग हो गया, पद से हटाए जाने या फिर अन्य कारण जो भी हो, तो अगर रिक्त हुआ उनका पद तो उसको छः महीने के अंदर भर लिया जाना चाहिए। लिखिएगा, राष्ट्रपति के, राष्ट्रपति के रिक्त स्थान को, राष्ट्रपति के रिक्त स्थान को छः माह में भर लिया जाना चाहिए। छः माह में भर लिया जाना चाहिए, भर लिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद के बारे में बात करें तो इसमें डेट पूछी जाती है। भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। लिखिएगा, लिखिएगा, भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद, भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को गठित हुई थी। 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को गठित हुई थी, गठित हुई थी। आर्टिकल 123 अध्यादेश, आर्टिकल 123 राष्ट्रपति का अध्यादेश, राष्ट्रपति का अध्यादेश। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बागवानी मिशन के बारे में बात करें तो राष्ट्रीय बागवानी मिशन जो है मई 2005 में स्टार्ट किया गया था। लिखिएगा, राष्ट्रीय बागवानी मिशन, मई 2005 में स्टार्ट किया गया था, शुरू किया गया था। मई 2005 में शुरू किया गया था। रिसेंट टाइम में वैसे मैंने इसको कई बार पढ़ा है, होपफुली आप में से मैक्सिमम लोगों को ये याद होगा। देखिए, याद करने का तरीका सिर्फ एक होता है कि जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे तो उतना ज़्यादा आपके दिमाग में चीज़ें जो हैं वो सेव होती जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, ब्लैक होल। ब्लैक होल संबंधी, ब्लैक होल संबंधी प्रथम सूचना, प्रथम सूचना एस चंद्रशेखर द्वारा प्रस्तुत की गई थी। एस चंद्रशेखर द्वारा प्रस्तुत की गई थी। नेक्स्ट है, साइटोट्रॉन के बारे में बात करें तो साइटोट्रॉन ऐसा यंत्र है जिससे कृत्रिम मौसम उत्पन्न किया जाता है। लिखिएगा, साइटोट्रॉन ऐसा यंत्र है, साइटोट्रॉन ऐसा यंत्र है जो जिससे कृत्रिम मौसम उत्पन्न किया जाता है, जिससे कृत्रिम मौसम उत्पन्न किया जाता है। जब भी हम लोग पायरोमीटर के बारे में बात करते हैं तो पायरोमीटर जो है उच्च तापमान मापने के लिए प्रयोग किया जाता है और उच्च ताप का मतलब होता है 800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। तो लिखिएगा 800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर, 800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर, 800 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर ताप नापने के लिए, ताप नापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है, पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नवीन सापेक्षता सिद्धांत के बारे में बात करें तो जे बी नार्लिकर साहब ने नवीन सापेक्षता सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर फ्रेड होयले के साथ मिलकर आइंस्टीन के सापेक्षता सिद्धांत में संशोधन कर यह सिद्धांत जो है वो प्रतिपादित किया था। देखिएगा, जे बी नार्लिकर ने, जे बी नार्लिकर ने नवीन सापेक्षता सिद्धांत का प्रतिपादन किया, नवीन सापेक्षता सिद्धांत का प्रतिपादन किया। नेक्स्ट है, कांसा के बारे में बात करें तो कांसा मतलब ब्रॉन्ज, मुख्यतः तांबे, करीब 88% तांबा होता है और टिन करीब 12% होता है। इसकी मिश्र धातु है और इसका उपयोग जो है बर्तन और मूर्तियां बनाने में किया जाता है। लिखिएगा, कांसा, कांसा मुख्यतः तांबे और टिन की मिश्र धातु है। कांसा मुख्यतः तांबे और टिन की मिश्र धातु है, टिन की मिश्र धातु है। गैसोहॉल के बारे में बात करें तो गैसोहॉल जो है गैसोलीन और एथेनॉल का एक मिश्रण है, जिसमें एक भाग एथिल अल्कोहल और नौ भाग जो होता है गैसोलीन मतलब पेट्रोल होता है। तो इसको एक सिंपल सी फॉर्मेट में इस तरह से लिख सकते हैं, गैसोहॉल, गैसोहॉल गैसोलीन और एथेनॉल का, और एथेनॉल का मिश्रण होता है, और एथेनॉल का मिश्रण होता है। नेक्स्ट है सोडियम क्रोमैट के बारे में बारे, बारे में बात करें तो लाल रंग जो होता है वो सोडियम क्रोमैट द्वारा आपूर्त होता है। लिखिएगा लाल रंग, लाल रंग सोडियम क्रोमैट द्वारा आपूर्त होता है, सोडियम क्रोमैट द्वारा आपूर्त होता है। आरडीएक्स के बारे में बहुत बार पूछा जाता है और पूछा जाता भी रहेगा। आरडीएक्स अनुसंधान विभाग विस्फोटक या फिर रॉयल विध्वंस विस्फोटक का एक संक्षिप्त नाम है और इसे साइक्लोनाइट भी कहा जाता है। एक शक्तिशाली विस्फोटक है जिसकी खोज जर्मनी के जॉर्ज फ्रेडरिक हैनिंग द्वारा की गई थी। लिखिएगा आरडीएक्स, आरडीएक्स हैनिंग द्वारा, हैनिंग द्वारा अस्वीकृत हुआ था, आविष्कृत हुआ था, सॉरी आविष्कृत हुआ था। देखिए जय, अब आपका धीरे धीरे टाइम और क्लोज आ रहा है 14 मई 2023 के लिए। ऑलमोस्ट 58 डेज़ के आसपास बचे हैं और इन अट्ठावन दिनों में आप लोगों को अपना बेस्ट देना है। जितना भी बेहतर आप कर सकते हैं उतना बेहतर करने की कोशिश करनी है, अधिक से अधिक रिवाइज़ करना है। और मैं लगातार इस चीज़ के बारे में फोकस रहता हूँ, लगातार इस चीज़ के बारे में बताता रहता हूँ कि जितना ज़्यादा आप लोगों को NEXUS GS special वाली क्लास तैयार हो जाएगी उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। चाहे वो आपका आ, बोल सकते हैं, हाँ एक चीज़ और, वीक टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फुल टेस्ट तो आप लोग दे ही रहे हैं, लेकिन वीक टेस्ट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीक टेस्ट में आपका पूरे क्लास का सारांश होता है, पूरे एक वीक के क्लास का सारांश होता है, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आप लोगों के मार्क्स भी अच्छे ही आ रहे हैं, ऑलमोस्ट अब बीस के रेंज में है, कोई अट्ठारह कोई सत्रह इस टाइप से, तो अच्छे नंबर हैं। लेकिन कोशिश करिए कि 20 में से 20 नंबर आए, क्योंकि अब माइनस मार्किंग लगी हुई है आपके एग्जामिनेशन में और टारगेट कम से कम 90 क्वेश्चन का आपका होना चाहिए। और 90 क्वेश्चन भी आप बहुत आराम से रीच कर सकते हैं। ऑलमोस्ट 30 टू 35 क्वेश्चंस जो है वो आपका करंट अफेयर से होते हैं, सभी लोगों को पता है। तो 35 क्वेश्चन अगर आते हैं तो 32 क्वेश्चन तो बहुत आराम से आप क्लास से कर ले जाएंगे और वो याद होंगे। उसमें ऐसा नहीं कि आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि अरे यार ये तो मैंने पढ़ा था, इसका क्या होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। एक एक चीज़ इतनी बार पढ़ाई गई है कि वो आपके दिमाग में सेव होगी। तो ऑलमोस्ट करंट अफेयर से 32 क्वेश्चन के आसपास आपके हो जाएंगे, 32, 32 मान लीजिए, तीस से बत्तीस क्वेश्चन आपके सही हो जाएंगे। फिर उसके बाद एनवायरनमेंट आता है, एनवायरनमेंट का सेक्शन भी लगातार इंक्रीज़ कर रहा है। ऑलमोस्ट अब 10 से 15 क्वेश्चन आने लगे हैं, तो 80% क्वेश्चन मान लीजिए कि आराम से आपके जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं उसमें से आ जाएंगी।
तो 10 से 12 क्वेश्चन आपके यहाँ से हो गए। यूपी स्पेशल इस बार चेंज हुआ है, मेंस में ऐड हुआ है, तो होपफुली आपका प्रीलिम्स में भी यूपी स्पेशल का जो दायरा है वो बढ़ेगा और यूपी स्पेशल के मार्क्स जो हैं वो इंक्रीज होंगे। तो वहाँ से आपको मान लीजिए कि 10 क्वेश्चन के आसपास मिलने चाहिए, जहाँ तक मुझे अनुमान है, ठीक है। तो ये तीन सेक्शन ही बहुत बड़े आपके हो गए, यूपी स्पेशल, एनवायरनमेंट और करंट, और ये बहुत आसानी से गेन किए जा सकते हैं, ठीक है। हिस्ट्री के अगर 25 क्वेश्चन आते हैं तो 25 में से अगर आप 17 भी करते हैं तो कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक, क्योंकि हिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ से कहीं से भी कुछ पूछा जा सकता है। आप जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको तो तैयार कर सकते हैं, लेकिन हर एक चीज़ नहीं तैयार कर सकते। बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट है हिस्ट्री, ठीक है। तो फिर भी आपने जितना पढ़ा है, तो अगर 25 क्वेश्चन आते हैं, 20 क्वेश्चन आते हैं, तो 20 में से आप कम से कम 15 क्वेश्चन बहुत आराम से कर ले जाएंगे, ठीक। उसी तरह से साइंस है, साइंस में आपको बायो का पोर्शन बहुत ज़्यादा फोकस करके पढ़ना है, लगातार क्लास में बताई जाती हैं ये चीज़ें। बायो हो गया, ठीक है। ज्योग्राफी फैक्चुअल बेसिस पे होता है ऑलमोस्ट, अब वही 20 में से 15-14 नंबर अगर आप गेन कर लेते हैं तो बेनिफिशियल है। पॉलिटी 20 में अगर आता है तो 18 क्वेश्चन आपको सही करने ही करने हैं, क्योंकि पॉलिटी का बहुत लिमिटेड टॉपिक है, बहुत लिमिटेड दायरा है, और 20 में से 17-18 तो बहुत आराम से लोगों के आ जाते हैं जो मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब जब मिला देंगे आप तो ऑलमोस्ट 90 प्लस आप पहुंच जाते हैं। लेकिन इनमें जो सबसे बड़ा दायरा है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, एनवायरनमेंट, यूपी और करंट, इसका रेशियो ऑफ 50 तक आपका चला जाएगा, ठीक है। और इस पे जिसने भी पकड़ बना ली तो उसका ये एग्जामिनेशन रुकने वाला नहीं है, क्योंकि बेस सब्जेक्ट्स हैं बाकी history, polity, geography, science, ठीक है। तो इकोनॉमी, इकोनॉमी तो 10 में से 10 क्वेश्चन ऑलमोस्ट आते ही हैं, 10 में से अगर 5 भी आपने सही कर दिए तो आपका काम हो जाएगा। और इतना 10 में से 7 क्वेश्चन तो आराम से सही हो जाते हैं रेगुलर जो क्लास कर रहे हैं तो, ठीक है। तो होपफुली इतनी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ चुकी होंगी किस तरह से आपको इस एग्जामिनेशन को क्लियर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा किस चीज़ पे फोकस करना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर डिस्कस कर लेते हैं। कीटभक्षी पौधों के बारे में बात करें तो कीटभक्षी पौधे प्राय ऐसी भूमि पर उगते हैं जहाँ पर नाइट्रोजन का अभाव होता है, और ये पौधे जो है अपनी नाइट्रोजन की आवश्यकता पृथ्वी से नाइट्रोजन युक्त पदार्थों को अवशोषित करके पूरा नहीं कर पाते। ये पौधे जो है अपनी नाइट्रोजन की आवश्यकता कीटों को पकड़ कर तथा उनको पाचन करने करके पूरा करते हैं, और इस कार्य के लिए इनमें आपका विशेष पोषण विधियाँ विकसित होती रहती हैं। उदाहरण के लिए नेपेंथीस बोल सकते हैं, ड्रोसेरा बोल सकते हैं, यूरिकिलेरिया बोल सकते हैं। लिखिएगा कीटभक्षी, कीटभक्षी पौधे, कीटभक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसमें उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है, उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है।
तो अब देखिए, ये आपका Nexus GS special वाली क्लास थी और क्लास का कुछ पार्ट ही बोल सकते हैं, पूरी की पूरी क्लास भी नहीं है ये। आ, लेकिन ये जो सीरीज़ चलेगी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जो प्रचंड सीरीज़ है वो स्टार्ट की गई है ऑलमोस्ट 60 डेज़ के लिए, लास्ट 60 डेज़ के लिए स्टार्ट की गई है 11 मार्च 2023 से। उसमें बहुत सारी आपको चीज़ें मिलने वाली हैं। देखिए प्रचंड बैच में अभी ये तो पुराना स्क्रीनशॉट है, ऑलमोस्ट आपका मुझे लग रहा है 12 मार्च का है। स्टार्टिंग के 100 बच्चों के लिए 2000 फीस रखी गई थी, इसमें अभी उनचास स्टूडेंट्स दिखा रहे हैं। अभी इस समय ऑलमोस्ट सत्तर पचहत्तर के आसपास स्टूडेंट्स हैं। तो अभी भी सीट्स बची हुई हैं, जिसको एडमिशन ले सकता है वो उसकी फ़ीस दो हज़ार रुपये ही है। तो प्रचंड बैच में आपको मिलने क्या क्या वाला है इसके बारे में बात कर लेते हैं। इस ग्रुप पर इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, विज्ञान, राजव्यवस्था, इन सारी की सारी क्लासेस जो है अपडेट कर दी गई हैं, सारी की सारी अपडेटेड क्लास इसमें लगा दी गई हैं सीक्वेंस वाइज से। ठीक है, आप सीक्वेंस वाइज से पढ़ सकते हैं हिस्ट्री के सारे लेक्चर्स, पॉलिटी के, ज्योग्राफी के, साइंस के। इसके अलावा दूसरी बार जब आप पिन मैसेज खोलेंगे तो सारे विषय की अलग अलग पीडीएफ आपको मिल जाएगी, साइंस की अलग, ज्योग्राफी की अलग, पॉलिटी की अलग, हिस्ट्री की अलग, ठीक है, इकोनॉमी की अलग, ये सारी की सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। इसके बाद आप पिन मैसेज खोलेंगे तो आपको सारे मंथली करंट ऑडियो मिल जाएंगे जुलाई से लेकर फरवरी 2023 तक। अभी मार्च का जब होगा तो वो अप्रैल के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, उसके बाद आपका मई के फर्स्ट वीक में अप्रैल वाला आ जाएगा, इस टाइप से। और लाइव क्लासेस जो है वो आपका एक दूसरे बैच में मिलेंगी, आपको उसमें ऐड कर दिया जाएगा। तो पिन मैसेज कहाँ से आपको मिलेगा? पिन मैसेज ये लिखा हुआ है, ग्रुप के जस्ट ऊपर बना हुआ है, तो इस आ, पिन मैसेज आप जैसे ही खोलेंगे सारी की सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ये देखिए मंथली करंट ऑडियो, और मंथली करंट ऑडियो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, ऑलमोस्ट चौदह से पंद्रह मिनट का होता है। ऑलमोस्ट देखिए सारे के सारे चौदह से पंद्रह मिनट की रेंज में ही होंगे। फरवरी का तो सबसे छोटा है, ऑलमोस्ट ग्यारह से बारह मिनट का है। तो इसी में आपका लगभग से पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो पूरा का पूरा करंट अफेयर्स जो है वो कवर हो जाता है। इस बैच को पढ़ने के बाद आपको अलग से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी बैच में आपका सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो इंक्लूड कर दी गई हैं कि लास्ट सिक्सटी डेज़ में आपको क्या पढ़ने की आवश्यकता है। चलिए, उम्मीद है आप लोगों को चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। और इस बैच की जो डिटेल्स है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और बाकी हमारा व्हाट्सअप नंबर जो है वो seven zero eight zero five four triple zero one, six three nine zero five four triple zero one, ये दोनों व्हाट्सअप नंबर हमारे हैं। रिसेंट में समीक्षा अधिकारी का रिजल्ट आया था जिसमें रेहाना जी ने रिव्यू ऑफिसर में रैंक टू पाई है पूरे उत्तर प्रदेश में। तो अभी रिसेंट जो सिलेक्शन हुआ है, बोल सकते हैं कि रिसेंट में जो आपका रिजल्ट आया है समीक्षा अधिकारी का, तो उसमें रैंक टू के साथ रेहाना जी समीक्षा अधिकारी बनी है। इनका इंटरव्यू आपको देखना चाहिए, Nexus GS के ही यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है और आपको ये पता भी चल जाएगा कि कैसे कैसे कठिन परिस्थितियों में लोग पढ़ते हैं और आप में से ही जैसे जितने भी लोग हैं उनको लगता होगा यार मेरा क्लियर नहीं हो रहा, मेरा क्लियर नहीं होगा, तो रेहाना जी का आप इंटरव्यू देखेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका नहीं क्लियर हो रहा है, प्रीलिम्स नहीं क्लियर हो रहा है, लेकिन फाइनली फिर वो बाद में टॉप करते हैं अगर रेगुलर बेसिस पे काम करते हैं तो। तो मैं इंसिस्ट करूंगा सब लोग इनका इंटरव्यू दे सकते हैं, Nexus GS के यूट्यूब चैनल पर ही पड़ा हुआ है। चलिए, तो ये रही आपकी इन्फॉर्मेशन प्रचंड बैच की। होपफुली आप में से मैक्सिमम लोगों को समझ में आ चुका होगा कि क्या-क्या आपको चीज़ें मिलने वाली हैं। और Nexus GS special का जो पार्ट अभी आपको पढ़ाया गया है वो भी इसी बैच के साथ इंक्लूडेड है। लाइव प्लस रिकॉर्डेड दोनों क्लासेस आपको इस बैच में मिलने वाली हैं। तो इस बैच के अलावा आपको कुछ भी लास्ट सिक्सटी डेज़ में नहीं पढ़ने हैं। एक, एक तरह से फास्ट ट्रैक रिवीजन आपका ये क्लासेस होने वाली हैं। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.